ये खामखा सवाल क्यों उठा रहे हैं आप Vineet Punia? ये तो सर्कुलर आते रहते हैं, ये प्रोसेस चलते रहते हैं, बैंकिंग व्यवस्था का बंटाधार खुद करके बैठ गए, अब यहां सवाल पूछ रहे हैं, ये कह रहे हैं जफर इस्लाम।
नमस्कार। जफर जी को स्पेशल नमस्कार, क्योंकि उनको इतना प्रयास करना पड़ता है एक झूठ को डिफेंड करने के लिए, एक गलत बात को डिफेंड करना बहुत मुश्किल होता है। मैं उनकी परेशानी समझ सकता हूँ, और मुझे लेकिन उससे बड़ी परेशानी ये है कि देश की जनता की परेशानी मुझे ज़्यादा दिख रही है। जफ़र साहब कह रहे थे कि ये तो सिर्फ कंपाइल किया है। अच्छा, आपने बहुत अच्छा कंपाइलेशन किया है, तो हमें बता दीजिए कि कब कौन सी जगह ये था जिसको आपने कंपाइल करके दोबारा यूज़ किया है। मैं अभी पढ़ रहा था, ये तीन जो हैं जिनको आ, ये अभी हटाया गया है, जिनकी जगह ये जिनकी जगह आई है, और उसमें लिखा हुआ है, मैं ज़रा पढ़ के सुना देता हूँ, इनको ज़रा अच्छा लगेगा और आपके सभी पाठकों को भी और दर्शकों को भी अच्छा लगेगा। One of the DRTs had also observed that the banks adopted, ये है 21 जून 2010, 21 जून 2010 का सर्कुलर है आरबीआई का, जो ये कहता है कि observed that the banks adopted different parameters to different borrowers and agreed for a lesser amount as against the claimed amount despite availability of ample securities and by ignoring RBI. ये थी मंशा सरकार की। वो सरकार तो कहती थी कि आपने ऐसा नहीं करना, और आपकी सरकार है कहती ऐसा करना है। ये है फ़र्क जिसकी आप जो झूठ एक गढ़ने की कोशिश कर रहे थे, बताने की कोशिश कर रहे थे कि नहीं नहीं हमने कुछ नया नहीं किया, ये तो पहले से ही था।
नहीं, वो तो कह रहे हैं आपराधिक मुकदमे तो चलते रहेंगे, बाकी जितना पैसा आ सकता है वो अभी क्यों ना ला, लाया जाए, दस साल का इंतजार क्यों किया जाए?
तो रही बात ये तो पहले वाली
क्रिमिनल केसेस ड्रॉप नहीं हो रहे।
नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ अपनी गलती को छुपाने का एक तरीका है, सिर्फ और सिर्फ। देखिए, आपने जब उनको दोबारा लोन देना शुरू कर दिया तो ये लफाजी क्यों की जा रही है कि क्रिमिनल केस चलते रहेंगे? क्रिमिनल केस कितने साल चलेंगे? 20 साल चलेंगे, 30 साल चलेंगे, और वो अपने मजे करेंगे। मैं एक, एक खबर दिखाना चाहता हूं आपको। ये संदेसरा साहब हैं, ये संदेसरा साहब के बारे में खबर है। ये मैं इसको अखबार को हटा देता हूं, ये ज़रा अगर जूम कर पाएंगे तो मैं मैं चाहता हूं ये देख लें, सब पाठक सब दर्शक देखें कि संदेसरा साहब चौदह हज़ार करोड़ लेके गए थे और देश के बैंकों से पैसा लूट के गए थे।
चोरी करके गए थे, धोखाधड़ी करके गए थे। congress पार्टी ने तब भी इसकी आवाज़ उठाई थी और बीजेपी ने तब जिस तरह के अभी भाषणबाजी अभी मैं पहले देख रहा था, जफर साहब की बड़ी मुश्किल से वो बोल रहे थे कि सब पहले हुआ, हमने तो कुछ नहीं किया।
हम्म।
देखिए, आंकड़े सच बोलते हैं।
नहीं, आंकड़े इस बात की भी गवाही देते हैं Vineet Punia कि ये मेहुल चौकसी हो, संदेसरा हो, वधावन हो, नीरव मोदी हो, विजय माल्या हो, ये कर्ज किस वक्त दिए गए थे, किसकी सरकार के दौरान दिए गए थे, ये फोन बैंकिंग किसके वक्त चल रही थी?
अगर आप बैंकर भी हैं, अगर हमने कुछ गलत किया, जी नहीं नहीं ये ये नहीं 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 ये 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 बैंक ये बैंकिंग हमारे टाइम के लोन नहीं है। ये सारे लोन, मैं कहूँगा नब्बे प्रतिशत लोन इसी सरकार के लोन हैं। और अब इस सरकार को ये बात कहना बंद करना चाहिए संदीप जी कि ये तो पहले की सरकार है, ये तो पिछले लोन थे, ये पिछले लोन कितने साल तक चलेंगे? अगर मैं आंकड़ों की बात करूं, लेकिन मैं पहले एक ये संदेसरा की बात करना चाहता हूं। ये संदेसरा साहब हमारा पैसा लूट के आज नाइजीरिया में सबसे बड़ी तेल कंपनी चला रहे हैं। तो क्या अगर मैं मान लेता हूं जफर साहब की बात, तो क्या संदेसरा साहब को भारत वापस आने देना चाहिए? क्योंकि आपने पैसा लूटा, कमा लिया और अब आप वापस कुछ देने की स्थिति में आ गए हो, तो आप दे दीजिए और आप मजे कीजिए, दोबारा भारत का एंजॉय कीजिए, दोबारा लोन लीजिए, दोबारा बड़ा घोटाला कीजिए, दोबारा भाग जाइए, आप जुआ खेलिए हमारे पैसे पे, देश के लोगों के पैसे पर आप सट्टेबाजी कीजिए, अपना रिस्क लीजिए और अगर चल गया तो ठीक है, नहीं तो वापस आ जाएंगे। ये क्या हो रहा है? मैं कहना चाहता हूं कि जो बात कर रहे हैं ये बार बार इन्होंने की, मैं इनको आंकड़े दिखाना चाहता हूं। दो आंकड़े मैं दिखाऊंगा मेरे पास, मैं आंकड़े की बात करूंगा। मैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट नहीं हूं भारतीय जनता पार्टी की तरह, और congress पार्टी आंकड़ों में और सच्चाई में विश्वास करती है।
हम्म बात बोलिए। हाँ।
हमारा नेता सच बोलता है और हम भी सच बोलते हैं।
हम्म
तो जो एनपीए जो था, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिस्पॉन्ड किया है, पार्लियामेंट का क्वेश्चन है ये, पार्लियामेंट के क्वेश्चन के आंसर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने खुद माना है कि पाँच लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठावन करोड़ एनपीए है 2022 में, 31 मार्च 2022 में। और ये जो जब हमारी सरकार गई थी, मैं जफर साहब से पूछना चाहता हूं, जब हमारी सरकार गई थी 2014 में ये कितना था, कृपा करके बताइए। ये झूठ फैलाना बंद कीजिए। बार बार आप झूठ बोलते हैं और बार बार झूठ बोलते हैं, सोचते हैं कि आप गोएबल्स के शिष्य हैं।
जफर इस्लाम रिस्पॉन्ड कीजिए, बाकी तीन मेहमान शांत हैं।
मुझे
ले लो सही से पहले पर आने से पहले।
एक मिनट, हाँ बोलिए जफर।
मैं जवाब दूं?
जी बिल्कुल।
देखिए, मैं तो बहुत congress के प्रवक्ता जो विनीत भाई जो कह रहे हैं, शायद उन्होंने पूरी ठीक से समझा नहीं, सब्जेक्ट को ही नहीं समझा। अरे भाई, 2014 में आपने प्रोवाइड नहीं किया था, मैं तो कह रहा हूं कि मैंने हम लोगों ने प्रोविजन किया, हमें रिकवरी करनी है। बैंकों में हम कोई चोरी नहीं करना चाहते थे, बैंक को फोन बैंकिंग नहीं करते थे। मैंने कहा कि 18 लाख से बावन लाख करोड़ हमने अपने घर से नहीं, आपने अपने घर से नहीं दिया, दस जनपद से नहीं दिया, बैंकों का पैसा बंटवा दिया, जिससे बासठ परसेंट लोन डे वन से एनपीए था, डे वन से बासठ परसेंट लोन। जाके आप जरा एनालाइज कीजिए, यहाँ पर लफाजी मत कीजिए बिना बिना जाने हुए। और उसका जब लोन को प्रोवाइड हमने, हाँ हमने उसको हमने कहा कि प्रोविजन करो, बैंकों को कहा, आरबीआई से कहा प्रोविजन, इसलिए कि छुपा के आप रखे हुए थे, आप आप बैंकों की हालत खस्ता क्या था। आज बैंक मजबूत है, क्रेडिट ऑफ टेक नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था तो नहीं हो रहा था, लेकिन बैंकों को मजबूत हमें करना था।
ठीक है, Vineet Punia रिस्पॉन्ड कीजिए 20 सेकंड में प्लीज। Vineet Punia स्क्रीन पर।
देखिए, आंकड़ों से बात करनी चाहिए, ये लफाजी से काम नहीं चलेगा, धमकाने से काम नहीं चलेगा। देश की जनता सब देख रही है। और मैं पूछ रहा हूं, आज पाँच लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए एनपीए है, आपका आंकड़ा कहता है। मुझे आप सिर्फ 2014 में क्या आंकड़ा था वो बता दीजिए बस। सीधी बात का सीधा जवाब क्यों नहीं देते आप?
चलिए आंकड़ों की लड़ाई से आगे चलते हैं, नहीं पहले इसकी तह में जाते हैं।